Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो अभी जो है गुड इवनिंग का टाइम है और अभी मैं थोड़ी देर पहले जो है लाइव आई थी। मैं मतलब आप लोगों से जो है ढेर सारी बातें भी करना चाहती थी, लेकिन बहुत ज़्यादा जो है नेटवर्क प्रॉब्लम है, इस वजह से जो है कुछ भी नहीं हो पाया। और आप लोग भी सोचोगे कि मैं कमेंट में मैं कमेंट किसी का पढ़ी ही नहीं, नाम ही नहीं ली, तो मैं क्या करती। जैसे ही मैं इसकी मतलब एक दो कमेंट तो मुझे शुरू शुरू में कुछ नज़र ही नहीं आ रहा था, जब थोड़ा थोड़ा करके दिखाई देने लगा तो मैंने सोचा कि मैं पढ़ूँगी। तो जैसे ही मैं उसे छू रही थी, बस तुरंत ही नेट नेटवर्क जो है छोड़ दे रहा था और फिर एकदम से बंद हो जा रहा था। तो फिर फिर से मैं ट्राई कर रही थी, तो ऐसे करते करते जो है बिल्कुल भी ठीक से नहीं हो रहा था। तो फिर मैंने जो है बंद कर दिया, क्योंकि यहाँ से एकदम नहीं होगा मुझे जहाँ तक लगता है, क्योंकि यहाँ ना एक फ़ोन कॉल भी करती हूँ ना तो बहुत दूर जाना पड़ता है। हमारे गांव में ना बहुत ही ज़्यादा नेटवर्क प्रॉब्लम है। और फिर भी मैं जो है आप सब के लिए वीडियो बनाती हूँ, तो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट किया कीजिए। मुझे जो है आप सब की सपोर्ट की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। और वीडियो को फुल देखिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। तो और ना मैं किसी का नाम नहीं ले पाई, उसके लिए जो है आप लोग इग्नोर कीजिएगा, थोड़ा सा समझने की कोशिश कीजिएगा। क्या करती मैं मैं कोशिश तो कर रही थी और शायद मुझे उतना कुछ पता नहीं था क्योंकि मैं पहली बार लाइव आई थी और इस वजह से ही ज़्यादा दिक्कत हुई। और पता होता तो पता नहीं कुछ और भी मैंने गलती कर दी थी क्या, मुझे भी उतना समझ में नहीं आया। मैं अगली बार जब भी मैं लाइव आऊँगी ना तो थोड़ा सा जो है अच्छे से जानकारी ले लूँगी। और नेटवर्क प्रॉब्लम तो है ही, पता नहीं कैसे ठीक होगा, क्योंकि मैं जब भी कोई वीडियो भी डालती हूँ ना तो वीडियो बना करके सारा कुछ रेडी करके मैं एक डेढ़ किलोमीटर दूर जाती हूँ घर से, वहाँ जा कर के मैं वीडियो अपलोड करके आती हूँ। तो इसी तरीके से जो है मैं वीडियो डालती हूँ और बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, मतलब कि सारा घर का काम करने के बाद फिर बच्चों को जो है, बच्चों को आप समझ ही सकते हैं आप सब लोग कि दो दो बच्चे हैं मेरे खुद के, और उन दोनों को जो है एकदम अच्छे से रखना पड़ता है, ख्याल रखना पड़ता है। अभी बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं तो उन सब को जो है मैं खाना वाना खिला करके उसे सुला देती हूँ। उसके बाद सारा कुछ काम करने के बाद मैं वीडियो अपलोड करने के लिए जाती हूँ और बहुत ज़्यादा मेहनत हो जाता है उस टाइम ना। जहाँ पे मैं वीडियो अपलोड करने जाती हूँ वहाँ पे भी कोई नहीं होता है और फिर भी मैं जाती हूँ।
क्योंकि मुझे जो है आप लोगों तक वीडियो पहुंचाना होता है। तो आप लोग मेरे वीडियो को जो है जितना हो सके Share कीजिए और Like कीजिएगा। मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है जितना ज़्यादा Like आते हैं, और प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा। तो वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए फिर यहाँ पे मैंने चार अंडे लिए हैं और दो आलू लिए हैं और एक प्याज है। तो आलू को मैंने एकदम पतला पतला सा काट लिया है और यहाँ पे जो है पैन चढ़ा दिया है। और जब ये गर्म हो गया है तो मैंने इसमें सरसों का तेल डाला है और वो भी गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें वो आलू जो कटे हुए हैं उसे मैं डाल दूँगी। और ये देखिए आलू मैंने एकदम से पतले पतले से काटे हैं और इसे मैं ढक के थोड़ा सा जो है फ्राई करूँगी। थोड़ा सा नहीं, इसे बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है, एकदम बिल्कुल जो है गोल्डन ब्राउन कलर का हो जाना चाहिए। तो ये देखिए एक, एक साइड से जो है गोल्डन कलर का हो चुका है। ठीक इसी तरीके से हम दूसरे साइड से भी इसको फ्राई कर लेंगे। और ये बहुत ही ज़्यादा पतले हैं तो ये बहुत जल्दी जो है हो जाते हैं और ये एकदम अंदर से पक भी जाते हैं। तो हम इसे थोड़ा-थोड़ा करके ढक के ही पकाएंगे। ढक के पकाने से ना ये पक भी जाते हैं और इसका जो कलर होता है वो भी बहुत अच्छे से आ जाता है। तो ये हो चुका है। तो अभी हम इसको एक प्लेट पे या फिर कटोरी पे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने इसे जो है एक कटोरी पे निकाल लिया है। तो अब हम एक बाउल लेंगे और उस पे मैं अंडे को धीरे-धीरे करके डाल दूँगी। और ये वाला नाश्ता ना, ये ऑमलेट बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, ये हर कोई बना सकता है, बस वीडियो को फुल देख ले। तो ये देखिए मैं सारे अंडे को फोड़ लेती हूँ। तो चार मैंने अंडे लिए थे और चारों को मैंने इसमें डाल दिया है। ये देखिए मैंने चारों अंडों को जो है डाल दिया है। तो इसमें मैं स्वाद अनुसार नमक डाल दूँगी और एक चम्मच ले करके मैं इसे अच्छे से फेंटूँगी और इन सबको जो है फेंट के मुझे इसे एकदम इसका घोल तैयार करना है। उसका जो वो पीला वाला पार्ट है ना, उस, उसको जो है वाइट वाला पार्ट से एकदम अच्छे से मिक्स कर देना है। तो ये देखिए तो मिक्स हो चुका है। तो अभी हम इसमें जो मैंने प्याज लिए थे एक, उसे भी मैं अच्छी तरह से काट के रखी हूँ और उसे मैं डाल देती हूँ। उसी के साथ मैंने जो है यहाँ पे हरे मिर्च को भी काट के डाल देती हूँ और साथ में ये जो मैंने आलू फ्राई किया है उसे भी मैं डाल देती हूँ। तो इसे बहुत अच्छे से मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। इसमें मैं और कुछ भी नहीं डालूँगी।
इसमें मैंने ना थोड़ा सा जो है हल्दी पाउडर डाला था, जो कि मैंने शायद मेरे वीडियो से स्किप हो गया है और मुझे उतना ध्यान नहीं रहा। तो ये देखिए मैं यहाँ पे उसी पैन में मैंने और दूसरा ऑयल भी नहीं डाला है, उसी ऑयल में बन गया है। तो इसे मैं 10 मिनट के लिए एकदम धीमी आंच पे ढक के पकाऊंगी। एकदम धीमी आंच पे ही पकाना है, नहीं तो फिर ये एक तरफ से जो है बहुत ही ज़्यादा इसका कलर थोड़ा सा जल जला जलने के जैसा हो जाएगा, तो फिर वो खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो अभी जो है हम इसको बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे थोड़ा सा चेक कर लेती हूँ। तो ये देखिए ये बहुत अच्छे से जो है पक चुका है। तो देखने से ही लग रहा है कि ये पक चुका है। तो अभी हम इसको धीरे से जो है पलट देंगे। और नॉन स्टिक का है तो ये फिर भी जो है इधर उधर होता है, चिपकता नहीं है। तो ये देखिए ये थोड़ा सा फिर भी जो है ज़्यादा हो गया था। तो अभी जो है हमारा ऑमलेट बन के बिल्कुल रेडी है। और ये वाला ना बहुत ही ज़्यादा मोटा बना था, क्योंकि इसमें आलू प्याज दोनों ही डाले थे। आप चाहे तो और भी कोई वेजिटेबल डाल सकते हैं। तो ये देखिए ये कितना परफेक्ट बन के रेडी हुआ है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है और खाने में भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो इसे मैं काट के आप सबको दिखा देती हूँ। इस तरह का नाश्ता ना घर में सबको ही पसंद आता है, तो आप लोग एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो कैसा लगा आज का वीडियो तो ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ एक ऐसी ही नई वीडियो पे, तब तक के लिए tata bye bye, love you all.